दोस्तों तुम्हें पता है पिछले वेकेशन में हमारा पूरा परिवार मक्सुटा के मौंटन पर गया था वहाँ हमने बहुत ही टेस्टी खाना खाया हमने खाये धेर सारे स्टीन मश्रूम्स, ग्रिल मश्रूम्स, मश्रूम राइस और मश्रूम सूप वहाँ पर खूफ सारे मश्रूम्स के डिशिस थे, मैं तो सारे खा भी नहीं पाया उन मश्रूम्स को सीधे खेतों से लाया गया था उनका रंग और उनकी खुश्बू तो कमाल की थी तुम लोगों को वहाँ एक बार जरूर जाना चाहिए पर शायद वहाँ पर जाना तुम लोगों के बस की बात नहीं क्योंकि वहाँ जाने में बहुत सारों से लगते हैं इसलिए तुम लोग तो वहाँ पर नहीं जा पाओगे तुम लोग इसी मैदान में खेलते रहना वैसे दोस्तों वहाँ पर जारा सब की किस्मत में नहीं होता मेरा मतलब है जैसे की तुम लोग यह कोई नहीं बात नहीं है पर सीनियों की बड़ी-बड़ी बाते सुनकर बड़ा घुस्सा आता है और मुझे जलन होती है ओ हाँ मैं डोरी मॉन से बात करूँगा और मुझे यकीन है कि डोरी मॉन भी अपनी पॉकेट से मश्रूम नहीं निकाल पाएगा वैसे मैं आज तक उस जगा कभी नहीं गया देखो मजाग मत करो मैं वहाँ गया तुम्हें जरूर सबसे बड़ी मचली पकलूँगा इतने उदास क्यों लग रहे हो नोबिता ये नामुम्किन है क्या नामुम्किन है कुछ भी नहीं चलो ठीक है बड़े अजीब लोग है सब क्या बात है डैड डोरे मॉन अब मैं तुम्हें क्या बताऊँ मेरे ओफिस के एक दोस्त ने मुझसे कहा कि मैंने इतनी बड़ी मचली पकड़ी है मैंने उससे कहा कि वो ऐसे ही डिंगे मार रहा है उसने मुझे सुबूत के तौर पर उस मचली का फोटो दिखाया उसका कहना है कि वो फिशिंग मुझसे भी अच्छी तरह से कर सकता है उसने मुझे उस मचली से भी बड़ी मचली पकड़ कर दिखाने की चिनोती दी है अरे वो डिंगे मारता रहा और मैं सुनता रहा वैसे अगर मैं चाहों तो उससे भी बड़ी मचली पकड़ सकता हूँ समझे पर क्या है मेरे पास वक्त नहीं है अब डॉरेमोन तुम मेरी बात को समझने की कोशिश कर रहे हो ना उसने मुझे इस बात की चिनोती कैसे दी डाट यह नजदी की एक पिश पॉंड है ओहो तुम मेरी बात को समझते क्यों नहीं नॉबीता बड़ी मचनियां सिर्फ नदी में ही पकड़ी जा सकती है समझे तुम ओ अच्छा मेरे पास जील और नदी दोनों है डाट क्या सच में जड़ा एक मिनट रुकिए मैं आपको अब ही दिखाता हूँ मिनियेचर गार्डन सीरीज माउंटें स्ट्रीम आखिर तुम इस मिनियेचर गार्डन से करने क्या वाले हो अभी बताता हूँ डाट स्विच को ओन करते ही पानी का सर्क्यूलेशन शुरू हो जाता है जिससे एक माउंटें स्ट्रीम तयार हो जाती है अब मैं इस पानी में छिड़ पूंगा कुछ इंस्टेंट हाचिंग मिनियेचर फिशेक्स जो कुछ ही देर में हाच हो जाएंगे ये लो अब वक्त हो गया है अब ये फिशिंग के लिए तयार है ठीक है डाट अब आप भी तयार हो जाएए अब जादिल दीजी डाट हाँ पर मुझे फिशिंग के लिए तयार होने की क्या दरूरत है अब आप अपने जूते पहन लीजिए आप तयार है स्मॉल लाइट समझ गया तुमने डाट को छोटा कर दिया ताकि वो मिनियेचर माउंडन स्ट्री में फिशिंग करने जा सकी बिल्कुल सही कहा अफो ये सब क्या है मैं तो भीग गया हूँ मुझे ज़रा आराम से नीज़ो उतारना था तुमने तो कहा था यहां बहुत सारी मचलिया होंगी पर यहां तो अरे ओ ओ ओ एट सारी मचलिया है तुमने देखा डाट कितने खुश है जोडी मॉन तुम किसी सीरीज के बारे में बात कर रहे थे हैंना सीरीज के बारे में ओ हाँ नोबिता क्या इसका मतलब यह है कि अलग-अलग तरह के पहार होती है तुमने सही कहा अच्छा कैस तरह की बताव ना जोडी मॉन रॉक्लाइबिंग प्रैक्स के लिए रॉकी माउंटेन होते हैं स्कीन तो बर्फ के स्लोग पर की जाती है और हाइकिंग के लिए बच्चे माउंटेन्स पर जाते हैं सर्वाइवल स्किल्स के लिए भी माउंटेन्स होते हैं और कई तरह के माउंटेन्स होते हैं सुनो डो रीमॉन, मैं तुमसे एक बात पूछना चाहता हूँ, क्या कोई मश्रूम का माउंटन भी होता है? होता है, सच में, कहा पर है, मुझे बीखना है, नोबिता, रूप चाहूं, मैं उसे बार निकालता हूँ, रूप क्यो, आरका मद्शू माउंटेन, यहां तुमें मश्रूम्स मिलेंगे, ये, अब तुम क्या करोगी, अच्छा सुनो नोबिता, मैं तुमें बताता हूँ, पहले मुझे मश्रूम के बीच बिखेडने होंगे, इस तरह, और फिर, हमारी स्पेशल संडे फार्मिंग सेट से, हमारे पास कुछ खास चीज है, मिनि ये देखो, सब तयार है, नोबिता, अब हम लॉंज करने वाले हैं सन, अब हम इसे देंगे काफी सारी धूप और बारिश, और फिर तुम देखना, नोबिता, करीब दस मिन्टों में मश्रूम सुगने शुरू हो जाएंगे, जोडी मॉन, क्या मर्शिजू को और बागी ग को बुला लाओं, हाँ जरूर बुला लाओं में उने ले आता हूं क्या हम सारे मश्रूम सोड़ कर खा सकते हैं, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा नोबिता मैं सच के रहा हूं, आओ, तुम खुद ही देख लो अँआ, ओ, अले नोबिता, देले चलो, मैं चल्ट कर रही हूं देले चलो ए नोबिता शिजुका तुम दोनों कहां जा रहे हो क्या सचमुष नोबिता मैं भी आना चाहता हूँ हलो आंटी हलो आंटी हलो बेटा डोरे मोन हमें बताओ मश्रूम्स कहां पर है चलो हम शरू हो जाएं हमें इस माउंटेन पर जाना है अब तुम सब पहनलो अपने अपने बैंबू कॉप्टर्स देखो शिजूका मुझे कितना बड़ा मश्रूम्स मिला हे नोबिता देखो यहाँ पर कितने बड़े मश्रूम्स है शिजूका आओ वहाँ जाकर देखते है अच्छ ठीक है ज़रा में ले रुको तो सही जल्दिया बढ़िया लगता है हमारे यहाँ सारा समान अच्छी कौलेटी का होता है यह निजे आपका समान शुक्रिया आईए मैडम चार क्रोकेट्स ठाइक्च यू मैडम आज मश्रूम्स बहुत सस्ते विक रहे हैं और बहुत बढ़िया भी हैं आप लेना चाहेंगी आथ हाजार रुपए यह तो बहुत वाजिब दाम है मैडम आप खरीद लो क्यों नहीं यह है तो बहुत ही सस्ते पर मैंने किसे और दिन खरीदना चाहूंगी चलते हूँ देखो मुझे कितना बड़ा मश्रूम मिला यहाँ पर कितने सारे मश्रूम्स है पर मेरा बासकर तो फॉल हो गया है देखो मैं कितने सारे मश्रूम्स ले आया हूँ मेरे ख्याल से आज के लिए बहुत हो चुका और मश्रूम्स के लिए हम यहाँ फिर दोबारा आ जाएंगे ठीक है मुझे लगता है कि हमें इन मश्रूम्स को ताजा ताजा टेस्ट कर लेना चाहिए अच्छा है क्या है एक दिन मैं तब तक मश्रूम्स खाऊंगी जब तक मैं उनसे उप ना जाऊं पर अगर कीमतें यूँ ही बढ़ती रही तो अरे शिजुका और बांकी सब अभी तक गए नहीं अरे ये क्या ये खुश्बू क्या ये मश्रूम्स की खुश्बू है ये खुश्बू तो उपर से आ रही है कहीं मैं सपना तो नहीं देख रही ये कैसे हो सकता है मुझे जल्दी से चलकर डिनर की तैयारी कर लेनी चाहिए मेरी खयाल से अब हम इसे खा सकते हैं वा मला गया क्या खुश वो है रंग भी बढ़िया है बहुत टेस्टी है अरे वा मज़ा आ गया तुम इती जल्दी में मत खाऊ नो बिता चोड़ो ना यार खाने में दू यह अब तयार नहीं हुआ है जियार अब सब्र करो चलो अब वापस चलते हैं अब भी रहा चलो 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 ऐसा करते हैं घर चलत कर मॉम को सप्राइस कर देते हैं चलो ठीक है इन्हें घर ले जाने में कितना मज़ा आएगा इतने सारे मश्रूम्स देखकर मेरी मॉम तो चौकर बेहोश हो जाएंगी बिग लाइट की मदद से हम फिर से अपनी ओरिजिनल साइस के हो जाएंगे अच्छा अँटी अब हम लोग घर जा रहे हैं अच्छा हम जा रहे हैं दोबारा आना तुम दोनों का शुक्रिया फिर मिलेंगे जब मन करें आजाना टोडी मोन क्या डाटने कोई मश्री पकड़ी होगी आओ देखते हैं हे सुनियो हाँ हाई जियान हाई शिजूका तुम दोनों इस वक कहा पर जा रहे हो जरा इन्हें तो देखो अच्छा तो ये मामूली मश्रूम्स हैं हे बेवकूफ क्या ये तुम्हें मामूली क्वालिटी के लगते हैं हाँ मतलब ये अच्छी क्वालिटी के हैं हाँ बिल्कुल हम इन मश्रूम्स को मच उटा के माउंटेन से लाए हैं क्यों Shizuka, ठीक हाना? हाँ जी आन, तुम बिल्कुल ठीक है रहे हो फिर मिलते हैं सुनियो अच्छा तो हम चलते हैं चाहो तो एक लेलो सुनियो हाँ लकील नहीं होता मैं बहुत सालों से फिशिंग कर रहा हूँ पर इतनी सारी मचलिया मैंने पहले कभी नहीं पकड़ी ये तो बहुत अच्छी बात है ये तो सब डोरेमोन का कमाल है अब मैं अपने दोस्तों के सामने सर उठा कर जा पाऊंगा हाँ डैग, आउ मॉम के लिए भी ले चलते हैं हाँ, अच्छा एडिया है हमारे लिए भी अरे सुनती हो कहिए मॉम डिनर का वक्त हो गया है अरे, पर आप सब इस तरह से मुस्कुरा क्यों रहे हैं ये देखो ये सब क्या है, मुझे तंग मत करो, मैं बहुत बिजी हूँ ये, ये तो ये मश्रूम जोर मचलिया हमав, अरे, ये कैसे हो सकता है मॉम, मुझे चाहिए मश्रूम राइस और मश्रूम सूप, ठीक है और मुझे पसंद है स्टीम मश्रूमuffs गिरिल्ड मश्रूमस और गिरिल्ड फिश, ठीक है, नहीN नहीं, ये नहीं हो सकता ये तो बिल्कुल एक सपना सा लगता है लेकिन ये सपना नहीं है मुझे तो यकीन ही नहीं होता ये पिल्कुल नहीं हो सकता अरे मैंने खुद इन मचलियों को पकड़ा है नहीं नहीं, आप एकनी सारी मचलिया पकड़ ही नहीं सकते तुम विश्वास तो करो